liberalism हमारी पॉलिटिकल लैंग्वेज में शायद और कोई ऐसा शब्द नहीं है जिसको इतना केयरलेसली इस्तेमाल किया जाता हो जितना कि liberalism या इसके दूसरे डेरिवेशंस को। कोई भी इंसान जो BJP गवर्नमेंट के अगेंस्ट बातें कर रहा है या pro L G B T Q plus rights की बातें कर रहा है, उसको हम अक्सर liberal बोलते हैं। पर शायद आपको पता हो कि ये दोनों कंडीशंस म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं हैं। BJP सरकार ने भी L G B T Q plus rights के लिए काम किया है, चाहे जो भी किया हो। तो liberal कौन होते हैं? शब्द पर आने से पहले मैं एक छोटी सी एक्सरसाइज करना चाहूँगा। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि कुर्सी क्या होती है? अगर आपका जवाब है कि कोई एक ऐसी चीज़ जिसके ऊपर बैठा जा सकता है और उसके चार पैर होते हैं, तो क्या इसको कुर्सी बोल सकते हैं? या अगर आप कहेंगे उसमें बैकरेस्ट होता है, तो क्या इसको कुर्सी बोल सकते हैं? तो इसका liberalism से क्या लेना देना? वेल, ए शब्दों की मीनिंग जो है वो पब्लिकली डिफाइन होती है। जितने ज़्यादा लोग मिलकर एक शब्द को एक तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी मीनिंग वैसे तय होती है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि डिक्शनरी में उसकी मीनिंग क्या लिखी थी। और बी, इस वीडियो का पर्पज़ है ये एक्सप्लेन करना कि मैं और मेरे जैसे लोग liberalism को क्यों क्रिटिसाइज़ करते हैं। एंड सी, अगर आपको लगता है कि आप इस शब्द का मतलब जानकर थोड़े स्मार्ट बन जाएंगे या दूसरों से ज़्यादा आपके पास नॉलेज आ जाएगी, then this video is not for you. मेरा पर्पज़ इन वीडियोस के थ्रू ये है कि आप कैसे अपनी politics बेहतर कर सकें और दुनिया के बारे में एक नए नज़रिए से देखना शुरू कर सकें। Alright, ready और not, here we go. तो liberalism शब्द जो है वो लिबर्टी से निकल के आता है, जिसका मतलब है आज़ादी। No, not that one. Liberalism के कोर प्रिंसिपल में इंडिविजुअल के कुछ अधिकारों और आज़ादी की बात की जाती है, जिसमें से पहला है राइट टू लाइफ। इसका मतलब है कि सोसाइटी में रहने वाले हर इंसान के पास कुछ अधिकार हैं जिससे वो अपनी लाइफ को बेहतर बना सकता है। कोई भी पावर किसी भी इंसान के खिलाफ डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती। The famous phrase all men are created equal, well almost. पर प्रेजेंट टाइम में ज़्यादातर लिबरल्स ये मानते हैं कि हर कोई बराबर होता है और हर किसी को इस सोसाइटी में एक बेहतर लाइफ का अधिकार है। And by this logic liberal society का स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए जहां पर हर किसी को ये पावर हो कि वो अपनी लाइफ में अच्छी चॉइसेस ले सके। और ये पावर आपको देगा कौन? वेल, कोई नहीं, क्योंकि हर इंसान में इनहेरेंटली ये पावर होती है कि वही अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। जो चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं उसके ऊपर डिसीजन आपसे बेहतर कोई और नहीं ले सकता। एंड दैट्स वाई liberalism का एक फंडामेंटल पार्ट है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। कोई भी और इंसान आपके ऊपर पॉलिटिकल पावर नहीं रख सकता, जैसे कोई राजा या पुजारी। वो पावर सिर्फ आपके पास होनी चाहिए। So far so good.
वेल, रिमेंबर वो पॉइंट कि आपका काम है अपनी लाइफ को बेहतर बनाना, दैट टेक्स एफर्ट। इसलिए पॉलिटिकल पावर में आप खुद से जाकर सरकार नहीं चला सकते या फैसले नहीं ले सकते। सो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का इस्तेमाल किया जाता है एक ऐसी सरकार क्रिएट करने में, एक ऐसी गवर्निंग बॉडी क्रिएट करने में जिसके पास कम से कम पावर हो, ताकि वो आपके लाइफ के वो छोटे मोटे पॉलिटिकल डिसीजंस ले सके जिसके लिए आपके पास टाइम नहीं है। इस वजह से liberalism में पॉलिटिकल सिस्टम या पॉलिटिकल पावर जो है वो हमारी डे टू डे लाइफ से डिस्कनेक्ट हो जाती है और हम politics में तभी पार्टिसिपेट करते हैं जब हमको वोट देना होता है। india में हमें इस चीज़ की आदत नहीं है क्योंकि india में हमारी सरकार हमारी हेल्थ, हमारी सड़कें, हमारे प्रॉपर्टी, हमारे इंश्योरेंस, अलग-अलग चीज़ों का ध्यान रखती है। पर प्योर liberalism में ये उतना कॉमन नहीं है। liberalism में सरकार का काम कम से कम इंटरफेयर करना है आपकी लाइफ में, ताकि आप अपनी मर्जी से फ्रीली डिसीजंस ले सकें। सरकार की पावर कम और आपकी आज़ादी ज़्यादा। liberal सोसाइटी में जो सरकार का सबसे बड़ा रोल है वो है प्राइवेट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करना। And now we come down to the criticism, because liberalism में अपनी लाइफ को बेहतर बनाने का एक ही तरीका है, वो है ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ इकट्ठा करना। liberalism में राइट टू प्रॉपर्टी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है। आप ना ही सिर्फ चीज़ों के मालिक बन सकते हैं बल्कि उनका इस्तेमाल करके और पैसा भी कमा सकते हैं। इस वजह से liberalism का जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो है कैपिटलिज्म, जहां पर आपके पास जितनी ज़्यादा प्राइवेट प्रॉपर्टी है, जैसे घर, ज़मीन या सोना, आप उसको कैपिटल में बदल कर पैसे कमा सकते हैं बिना काम किए। पर अगर आपके पास प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है तो आपको काम करना पड़ेगा ताकि आप पैसे कमा सकें जिंदा रहने के लिए। और ये liberalism का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन है, जहां पर इंसान की आज़ादी की बात की जाती है कि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी लाइफ जी सके, पर प्राइवेट प्रॉपर्टी के चलते हम एक ऐसी सोसाइटी क्रिएट करते हैं जहां पर आप अपनी मर्ज़ी से फैसले नहीं ले सकते जब तक आप अमीर नहीं बन जाते। तो अगर आप मानते हैं कि आपके पास जितना चाहें उतना ज़्यादा पैसा कमाने का अधिकार होना चाहिए, सरकारें आपकी मर्ज़ी से चुनी जानी चाहिए और सोसाइटी में आप जब तक चाहें तब तक काम कर सकें, तो आप एक liberal हैं। बेशक इसमें दूसरों के अधिकारों और आज़ादी की रिस्पेक्ट करने का एक बहुत बड़ा एंगल है, बट अमीर लोग अपनी मर्ज़ी से सोसाइटी को मैनिपुलेट करते हैं क्योंकि हर कोई उनके अंडर जाकर काम करने के लिए मजबूर है। फॉर एग्जाम्पल, बड़ी ऑयल कंपनीज ने 50 साल तक क्लाइमेट चेंज पर झूठ बोला और आज भी बोल रहे हैं क्योंकि वो उससे प्रॉफिट कमा रहे थे, और सरकारें ना तब ना आज उस पर एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। प्राइवेट प्रॉपर्टी, इंडिविजुअलिज्म और वेल्थ की तलाश में हमने एक ऐसी सोसाइटी क्रिएट कर दी है जहां पर इंसान सिर्फ स्ट्रगल को ही अपनी लाइफ मानता है। इस वजह से हम पॉलिटिकल चेंज की बात नहीं करते क्योंकि हमें लगता है कि सिस्टम ऐसा ही होना चाहिए। फन फैक्ट, liberalism ना हमेशा सोसाइटी में एग्जिस्ट करता था ना करेगा। Thanks for watching, see you next time.